नमस्कार, Zee Punjab Haryana Himachal पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मोनिका ठाकुर और शुरुआत करने वाले हैं आज की बड़ी खबरों के साथ। हरियाणा की बीजेपी महिला विधायक Santosh Sarwan ने अपनी ही सरकार के एक मंत्री पर ड्रग माफिया को संरक्षण देने के आरोप लगाए हैं। हालांकि Santosh Sarwan ने किसी मंत्री का नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने मीडिया को राज्य मंत्री नायब सैनी के साथ आरोपी की फोटो जरूर दिखाई है। उन्होंने अपने ऊपर हुए हमले की नाकाम कोशिश के पीछे ड्रग माफिया को जिम्मेदार ठहराया है। संतोष ने एक व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। वहीं नायब सैनी ने विधायक के आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया।
अंबाला के मुलाना से बीजेपी विधायक Santosh Sarwan ने बिना किसी का नाम लिए आरोप लगाया है कि उनके विधानसभा हलके मुलाना में ड्रग माफिया सक्रिय है, जिसे सरकार के एक मंत्री का संरक्षण हासिल है। Santosh Sarwan ने पिछले दिनों अपने ऊपर हुए हमले के लिए भी ड्रग माफिया को ही जिम्मेदार ठहराया है। महिला विधायक ने हमलावरों की गाड़ी का सीसीटीवी फुटेज भी मीडिया से साझा किया है।
दूसरा, मैं मेरे हलके के लिए जरूर कहना चाहूँगी कि वहाँ ड्रग्स का ये गोरख धंधा जो अवैध शराब का है, इसको तुरंत बंद किया जाए। लोगों की माओं के लाल खोए जा रहे हैं इसमें। तो मुझे ये आशंका थी पहले से ही कि ये लोग सारे ऐसे हैं तो कुछ ना कुछ एक्शन ज़रूर होगा, लेकिन मुझे ये आशंका बिल्कुल नहीं थी कि ये मेरे खिलाफ इस तरह का एक्शन करेंगे और मेरी हत्या करने की साजिश करेंगे, ये मैंने नहीं सोचा था। धमकियां मुझे मिल रही थी, इससे मुझे ये लगता था कि ये कोई ना कोई गड़बड़, या तो किसी अधिकारी का ट्रांसफर करा देंगे या किसी को सस्पेंड करा देंगे, इस तरह की आशंका थी मुझे।
साथ ही Santosh Sarwan ने एक फोटो भी सार्वजनिक की है। विधायक सारवान का दावा है कि इस फोटो में उनके ऊपर हमले का आरोपी हरियाणा के राज्य मंत्री नायब सैनी के साथ बैठा हुआ है, जबकि नायब सैनी ने विधायक के आरोपों को सिरे से खारिज किया है।
ये तो आप फोटो ही देख लेंगे,
ये फोटो है, आप बता दीजिए जब आप
ये तो आप फोटो ही देख लेंगे। ये केवल उनके कार्यक्रम में नहीं देखे जाते, संरक्षण है उनका,
मंत्री का।
बिल्कुल संरक्षण है। जितने पुलिस ऑफिसर्स को धमकियां दी गई हैं, सारी इनके द्वारा दी गई हैं।
ड्रग माफिया है और जो इलीगल काम करता है उसका हमारा किसी को संरक्षण नहीं है, हम उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हैं।
हालांकि पिछले कुछ समय से हरियाणा बीजेपी विधायक सरकार से नाराज चल रहे हैं, जिस पर नायब सैनी काबू पा लेने की बात कह रहे हैं, लेकिन अगर विधायक Santosh Sarwan के आरोपों में सच्चाई है तो फिर सरकार की मुश्किल बढ़ना तय है। Kulveer Diwan, Zee Media, Chandigarh.